नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ. Now under Donald Trump अगर एक कंट्री को सबसे ज़्यादा फायदा हुआ है, इवन यूएस से भी ज़रा फायदा, तो वो है Israel. आप अगर सोच कर देखें तो अंडर Donald Trump यूएस सरकार ने अपनी एम्बेसी शिफ्ट कर दी from Tel Aviv to Jerusalem. Under Donald Trump United Arab Emirates ने रिलेशंस एस्टैब्लिश कर दिए विद Israel. और अब फाइनली इन्होंने एक और बहुत बड़ा काम किया है फॉर Israel, एक डील साइन करवाई है बिटवीन Kosovo एंड सर्बिया। आप कह सकते हैं बहुत ही लिमिटेड टाइम के लिए ये एक तरीके का शांति समझौता है और यहाँ पर इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होगी। और इस डील में भी सबसे बड़ा विनर यूएस नहीं है, ना Kosovo है, ना सर्बिया है। इस डील में सबसे बड़ा विजेता है Israel. डिस्कस करेंगे, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा यहाँ पर, a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, Google Play Store पे जाओ, डाउनलोड करो यहाँ पर StudyIQ एजुकेशन ऐप और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं हमारा flagship UPSC कोर्स। इस कोर्स को खरीदने के लिए ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है। Don't forget to subscribe to our channel and press the bell icon. और आपको अगर नोटिफिकेशन चाहिए मेरी हर वीडियो की, टेलीग्राम ऐप पर जाओ, यहाँ पर सर्च करो at the rate Dhawan sir and join this Telegram channel for the latest notification of every video I upload. अब जो ये टॉपिक है इसके बारे में समझने के लिए पहले आपको जाना होगा इतिहास में। हम बात करते हैं 1362 एडी की। उस जमाने में यूरोप में एक बहुत बड़ा एम्पायर हुआ करता था, सर्बियन एम्पायर। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये था सर्बियन एम्पायर। अगर हम मॉडर्न डे यूरोप को अगर देखें तो मतलब कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो रीजन था, this belong to the Serbian empire. ये एम्पायर अपने आप में काफ़ी स्ट्रांग था, एक क्रिश्चियन एम्पायर था। अब सर्बियन एम्पायर का बंटवारा होना स्टार्ट हो गया 1389 में, जब ऑटोमन एम्पायर ने धीरे-धीरे यूरोप की ज़मीन कब्जानी स्टार्ट कर दी। आपको पता होगा कि एक बहुत ही बड़ा इस्लामिक एम्पायर था ऑटोमन एम्पायर, जो वर्ल्ड वॉर वन के बाद डिसॉल्व हो गया था। तो ऑटोमन एम्पायर ने यहाँ पर बहुत सारा एरिया कब्जा लिया और सर्बियन एम्पायर की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेरिटरी थी Kosovo. इस रीजन को कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म कर दिया ऑटोमन एम्पायर ने। ऑटोमन एम्पायर ने यहाँ पर डेमोग्राफिक्स काफ़ी हद तक चेंज कर दिए, पॉपुलेशन में बदलाव कर दिया और कुछ ही सदियों में Kosovo अंडर ऑटोमन एम्पायर एक मुस्लिम मेजॉरिटी रीजन बन चुका था। सो इसके बाद अब हम आते हैं वर्ल्ड वॉर वन के अंत पर, जब ऑटोमन एम्पायर बिल्कुल गिरने वाला था तो सर्बिया ने उस वक्त अपनी पुरानी ज़मीन Kosovo वापस ले ली 1912 में। सर्बिया के लोगों को यहाँ पर यह लगा कि ये अपना जो लैंड है ये वापस ले रहे हैं जो सर्बियन एम्पायर के अंडर था, मगर ये भूल गए कि कई सदियों तक Kosovo रहा है अब ऑटोमन एम्पायर के अंडर और Kosovo वैसा रीजन नहीं रहा जो एक टाइम पे सर्बियन एम्पायर का पार्ट था। मगर सर्बिया के लोग कंप्लीटली कन्विंस थे कि Kosovo सर्बिया का पार्ट रहना चाहिए, it is part of their history, their heritage और, uh, ज्योग्राफिकली भी Kosovo बहुत ही एक इंटेग्रल रीजन है ऑफ सर्बिया। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जैसे ही इंटीग्रेशन हुआ Kosovo का सर्बिया में, एक नया देश सामने आया यूगोस्लाविया, जो डिसइंटीग्रेट कर गया था 1991 में।
तो युगोस्लाविया के टूटने के बाद फिर से वर्ल्ड वॉर वन के ख़त्म होने के बाद सर्बिया को फ्रीडम मिली और प्रॉब्लम यहाँ पर यह थी कि फ्रीडम मिलते ही Kosovo के लोगों ने यह कहा कि ऑल राइट, अब यहाँ पे हम एक बहुत ही पुराना इशू रिजॉल्व करना चाहते हैं, हम सर्बिया का पार्ट नहीं बनना चाहते, हमारा रिलीजन अलग है, हमारा कल्चर बदल चुका है अंडर ऑटोमन एम्पायर, और अब हम चाहते हैं कि हम लोग एक अलग देश बन जाएं। और Kosovo के लोगों ने खुद इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी 2008 में। अब ऑब्वियसली सर्बिया कोई एक्सेप्टेबल था नहीं, सर्बिया और Kosovo के बीच में इसकी वजह से काफ़ी टेंशन्स हुई, काफ़ी दंगे हुए, वायलेंस हुआ। सर्बिया ने कहा कि नहीं, हिस्टोरिकली आप हमारे पार्ट हैं, इवन दो यहाँ के लोगों का रिलीजन अलग है, आप लोग मिलकर रह सकते हैं इन our country. Kosovo के लोगों ने यह कहा कि हमें एक्सेप्टेबल है नहीं, हम चाहते हैं अपना अलग देश। और यूएस ने यहाँ पर इंटरवेंशन करनी स्टार्ट कर दी। यूएस ने सपोर्ट किया Kosovo को और यूएस समेत various countries, for example Australia, Canada, European countries, इन सब ने सपोर्ट किया Kosovo को, वेराज रशिया, चाइना, इंडिया और कई और कंट्रीज ने सपोर्ट किया सर्बिया को। और इन्होंने ये कहा कि ये Kosovo की इंडिपेंडेंस एक्सेप्ट नहीं करेंगे और ये मानेंगे कि Kosovo सर्बिया का ही पार्ट है। तो आप कह सकते हैं Kosovo सर्बिया के इशू को लेकर दुनिया बढ़ चुकी थी। क्वेश्चन यहाँ पर यह था कि क्या Kosovo एक इंडिपेंडेंट देश है या फिर ये सर्बिया का पार्ट है। अब फाइनली अंडर Donald Trump ये जो इशू है for the time being resolve हो चुका है। Donald Trump ने क्या किया कि बातचीत करनी स्टार्ट करी with the leaders of Serbia और Kosovo, दोनों को बुलाया वॉशिंगटन डीसी में, यहाँ पे आप देख पाएंगे, और दोनों को यहाँ पर यह कहा कि आप लोग अभी के लिए जो भी वायलेंस है, जो भी कॉन्फ्लिक्ट है, ये रोक दो और एक साल के लिए ये समझौता करो कि दोनों देश सस्पेंड कर देंगे अपने efforts to either not recognise और revoke the existence of Kosovo. मतलब कि सर्बिया एक साल तक दुनिया में किसी भी देश को ये नहीं कहेगा कि Kosovo की इंडिपेंडेंस रिवोक कर दो, ना Kosovo किसी देश को ये कहेगा कि आप लोग हमको एक्सेप्ट कर लो एज एन इंडिपेंडेंट देश। इस इशू को फ्रीज कर दिया जाएगा एक साल के लिए और कंप्लीट फोकस होगा ऑन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। अब इकोनॉमिक डेवलपमेंट यहाँ पर कैसे होगी? ये होगी फ्रॉम यूएस लोन्स। यूएस ने यहाँ पर ये कहा है कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट होगी by American companies in Kosovo and Serbia, और यूएस गवर्नमेंट खुद लोन प्रोवाइड करेगा दोनों देशों को for development of railway network एक साल के लिए। फोकस करो ऑन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, आपस का जो मतभेद है ये अभी के लिए भूल जाओ और साथ ही साथ एक दूसरे के जो डिप्लोमेट्स हैं इनको एक्सेप्ट करो और प्रॉपर तरीके से कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश कर दो। तो ये मैं कहूँगा at least for one year दोनों कंट्रीज के बीच में रिलेशंस नॉर्मलाइज हो चुके हैं और सबसे बड़ा बेनिफिशियरी यहाँ पे होगा Israel. अब यहाँ पे आप सोचेंगे वेट, सो Israel यहाँ पे कैसे आ गया? Kosovo और सर्बिया तो आपको मिलेंगे यूरोप में, यहाँ पे ये है, यहाँ पे Kosovo सर्बिया का इशू, और Israel बहुत दूर है यहाँ पर, तो Israel का क्या रिलेशन है?
देखो, Donald Trump ने यहाँ पर शर्त यह रखी कि आपको हम लोन देंगे, आपको हम हेल्प करेंगे, मगर आप दोनों देशों को, सर्बिया को और Kosovo को, अपनी एम्बेसी यूएस की तरह शिफ्ट करनी होगी from Tel Aviv to Jerusalem. और इस बात को लेकर दोनों देश मान चुके हैं। सर्बिया और Kosovo दोनों ने यह कहा है कि 2021 में ये दोनों देश अपनी एम्बेसी शिफ्ट कर देंगे टू जेरूसलम। सर्बिया पहला यूरोपियन कंट्री और Kosovo पहला मुस्लिम मेजोरिटी देश होगा जो अपनी एम्बेसी शिफ्ट करेगा टू जेरूसलम। सो इससे जो Israel का क्लेम है जेरूसलम पे, ये और ज़रा स्ट्रांग हो जाता है। So it is a huge boost for Israel. US ने यहाँ पर एक और शर्त ये रखी है कि दोनों देश चाइना की जो कंपनी है हुआवे, इसको 5G network से बाहर रखेंगी। मतलब कि चाइना का जो इन्फ्लुएंस है सर्बिया से, ये यूएस ने ख़त्म कर दिया है at least in the telecom sector. तो ये यूएस के लिए अच्छी बात है कि एक छोटा सा जो ये रीजन है, यहाँ पर यूएस ने 5G market capture कर ली है फॉर द टाइम बीइंग। और फाइनल शर्त यहाँ पर यह है, जी हाँ काफ़ी शर्तें इस एग्रीमेंट पे। फाइनल शर्त यूएस की ये है कि हिजबुल्लाह को दोनों देश डेजिग्नेट करेंगे एक आतंकवादी संगठन। तो आज के समय Kosovo जो एक मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है, दोनों के हिसाब से हिजबुल्लाह एक आतंकवादी संगठन है और ये हिजबुल्लाह की फाइनेंसिंग अपनी तरफ से रोकेंगे। फाइनल यहाँ पे एक और बात ऐड करी गई है कि दोनों देश डीक्रिमिनलाइज करेंगे होमोसेक्सुअलिटी को। Kosovo में आपको पता होगा कि होमोसेक्सुअल होना एक क्राइम है, तो दोनों कंट्री को ये कहा है कि अगर कोई समलैंगिक है, कोई होमोसेक्सुअल है, तो उसको पनिशमेंट नहीं मिलेगी आपके देश में। तो ये है Donald Trump की कंप्लीट डील और इससे अभी के लिए Kosovo खुश है, सर्बिया काफ़ी खुश है, Israel बहुत ज़्यादा खुश है। Israel के जो प्रधानमंत्री हैं नेतन्याहू, इन्होंने ये कहा है कि बहुत अच्छी बात है कि पहला मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है जो ओपन करेगा अपनी एम्बेसी इन जेरूसलम। जो मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज हैं बाकी, फॉर एग्जांपल टर्की, टर्की ने यहाँ पर आलोचना करी है इस पूरे एग्रीमेंट की और ये कहा है कि ये कंप्लीट वायलेशन है ऑफ द इंटरनेशनल लॉ। इन दोनों देशों को अपनी एम्बेसी जेरूसलम में शिफ्ट नहीं करनी चाहिए। बाकी जो इश्यूज हैं होमोसेक्सुअलिटी को लेकर, लोन को लेकर, वहाँ पे टर्की को कोई इशू नहीं है। मेन यहाँ पे इनकी प्रॉब्लम है जेरूसलम में एम्बेसी को लेकर। और अभी के लिए जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ओआईसी का रिएक्शन आया नहीं है, मगर I assume के बहुत ही जल्द उनका रिएक्शन आएगा और वो लोग भी कहेंगे कि ये जो मूव है बाय यूएस ये गलत है और हम नहीं चाहते कि जेरूसलम में ये लोग अपनी एम्बेसी शिफ्ट करें। सो ये है complete analysis of Donald Trump's master stroke. एक बहुत ही डीप, कॉम्प्रिहेंसिव और इफेक्टिव डील है फॉर द टाइम बीइंग। और लॉन्ग टर्म में हो सकता है कि Kosovo सर्बिया को इससे इतना ज़रा फ़ायदा ना हो, मगर Israel is a clear winner in this deal between Kosovo and Serbia. So thanks for listening and as always, God bless you all.